नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक है, स्वस्थ है। तो आज के वीडियो में मैं आप सभी को JNU का Cut Off बताऊंगा कि JNU में कितने जो क्वेश्चन है आप किए हैं जिसके आधार पर आपको एडमिशन मिलने की संभावना है, उन क्वेश्चंस की संख्या बताऊंगा। और साथ ही साथ आज हम जो है BHU की Cut Off के बारे में भी थोड़ा सा बताऊंगा कि अप्रॉक्स आप लोगों को आइडिया देने की कोशिश करूंगा कि कितने क्वेश्चन तक जो है वहाँ पर एडमिशन मिलने की संभावना है। तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा और इन्फॉर्मेटिव सा वीडियो होने वाला, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, ठीक है? क्योंकि आप लोगों में बहुत, अगर आपका नंबर कम भी है तो फिर भी JNU में कैसे आप सभी को जो है एडमिशन मिलने का मौका मिलेगा उसके बारे में भी बताऊंगा, जो कि JNU का फॉर्म भरते वक्त बहुत से लोग गलती कर देते हैं, तो इसलिए पूरी वीडियो को देखते रहिए। तो देखिए, इस बार का जो पेपर था, मैंने बहुत से लोगों से पूछा कि आ, पेपर कैसा आया था, तो बहुत से लोग बताए कि बहुत सरल पेपर आया था और पिछले बार से भी जो है प्रश्न रिपीटेड आए थे, जो काफ़ी मतलब पेपर जो है आसान हुआ था। और बहुत से बच्चे मुझे ऐसे मिले कि उनका तो एक दो ही प्रश्न गलत है, कि पचहत्तर में से किसी का सत्तर है, किसी का इकहत्तर है, किसी का बहत्तर है, गलती से बाई चांस एक दो प्रश्न गलत हुए। तो इसलिए इस बार का जो Cut Off है वो बहुत जो है हाई जाने वाला है, ठीक है, ये तो पहले से तय है। तो वही जनरल में जो Cut Off है वो कितने तक जा सकता है, तो देखिए मैंने टेलीग्राम पे और जो है यूट्यूब में पोल रखा था कि आप लोग बताइए, अपना जो है फीडबैक दीजिए कि आप लोगों का कितना प्रश्न सही है। तो वहाँ पर जो है अधिक से लोग यूट्यूब में अभी तक फ़िलहाल 112 लोग और टेलीग्राम पे 105 से अधिक लोगों ने जो है वोट किया, जिसमें मैक्सिमम लोगों का नंबर जो है सत्तर से पचहत्तर के बीच में है और उससे थोड़ा कम सत्तर से नीचे का है। तो वही मैक्सिमम लोगों का जो है सत्तर से अधिक बन रहा है। तो देखिए कितना रहेगा Cut Off. तो जो जनरल है उसमें अगर आपका आ, मान के चलिए कि बहत्तर क्वेश्चन बन रहे, ठीक है, या फिर सत्तर के भी आसपास में है, तो आपका जो है जनरल में जो है एडमिशन होने की संभावना है JNU में। अगर सेकेंड पेपर के, क्योंकि अभी तक JNU का PROSPECTUS नहीं आया है, जिसमें जब आएगा तभी पता चलेगा कि इस बार जो है JNU में एडमिशन प्रोसेस क्या रहने वाला है। तो अगर सेकंड पेपर के हिसाब से होता है तो आपका अगर बहत्तर क्वेश्चन सही है या फिर इकहत्तर या फिर सत्तर की क्वेश्चन सही है, तो आपका जनरल में जो है एडमिशन होने की संभावना है। और वही EWS में एक दो क्वेश्चन और कम कर लो, ठीक है, वही अगर बहत्तर हम जनरल में माने तो EWS में सत्तर आ जाएगा। और वही अगर OBC की माने तो OBC में अगर अड़सठ प्रश्न सही है तो हो सकता है। और साथ ही साथ SC में 65 और ST में 63 जो है क्वेश्चन अगर आप लोगों ने सही किया है तो आपका जो है JNU में पूरी पूरी संभावना बनता है। अगर एक दो प्रश्न अगर फिर भी आप लोगों का कम बनता है तो मैंने आपको आपको आखिरी में बताऊंगा कि क्या करना है अगर थोड़ा सा कम अगर बन रहे एक दो प्रश्न आपका। तो सबसे पहले अभी हम जो है BHU की बात करते हैं कि BHU में कितना जो है प्रश्न आपका जो है Cut Off रहेगा। तो देखिए जो BHU है BHU में प्रथम प्रश्न पत्र और द्वितीय प्रश्न पत्र दोनों के मिलाकर जो है मेरिट बनती है वहाँ पर। तो तो मेरे अनुमान से जो BHU का Cut off बनेगा आ, आपका मान के चलिए फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर दोनों को मिला के यदि आपका 85 से एभव बन रहा है जनरल में, कितना 85 या फिर 80 से एभव अगर बन रहा है, क्योंकि फर्स्ट पेपर जो है अधिकतर संस्कृत लोगों का जो है वीक रहता है तो उतना हो नहीं पाता। मान के चलिए कि सिक्सटी फाइव हो गया सेकंड में और फर्स्ट पेपर में 20, तो वही मान के चलिए कि लगभग अस्सी के एभव बन रहा है जनरल में, तो होने की पूरी पूरी संभावना है। और साथ ही अगर ओबीसी में बात करूँ तो 80 से नीचे, मतलब 75 से ऊपर, 75 से 80 और एससी में 70 और एसटी में वही 68, 69 इतना जाएगा। तो ये जो है आपका BHU में Cut off रहने वाला है। और वही अगर मैं बात करूँ कि मान के चलिए जो मैंने JNU जिनको JNU में लेना, जिनको JNU में एडमिशन लेना है, अगर उनका एक दो जितना मैं Cut off बताया, आ, ऐसा नहीं कि पूरा ही होगा, लेकिन फिर भी अगर इनमें से जितना भी आपको बताया उनमें से अगर एक दो नंबर कम है तो आपको क्या करना है, जब JNU का फॉर्म आएगा वहाँ वहाँ जो है डेप्रिवेशन पॉइंट मिलता है। अर्थात अगर आपका दसवीं बारहवीं और आपका अगर ग्रेजुएशन किसी ऐसे मान के चलिए कि अनडेवलप एरिया में कोई कॉलेज है, स्कूल है, ठीक है, वहाँ पर इतनी रिसोर्सेस नहीं है, ऐसी जगह पर अगर आपका ग्रेजुएशन हुआ है, इसके साथ ही टेंथ और ट्वेल्थ भी हुआ है, तो आप लोगों को जो है पॉइंट मिलेगा और वो एक एक पॉइंट जो है आपका मतलब क्वेश्चन के बराबर है, ठीक है। जैसे पाँच पॉइंट किसी को मिलता है तो उसका पाँच क्वेश्चन बढ़ जाता है, पाँच पाँच नंबर बढ़ जाता है। जो ये जो डेप्रिवेशन पॉइंट है एडमिशन में काफ़ी जो है अहम भूमिका निभाता है। तो अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि ये डेप्रिवेशन पॉइंट कहाँ चेक करें, तो मैं पिछली बार का जो आ, आपका JNU का PROSPECTUS था, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं कि कौन सा कौन से कौन से ज़िला जो है वो डेप्रिवेशन पॉइंट के अंदर के अंतर्गत आता है, तो वहां से देख सकते हैं। और अगर आपका मान के चलिए कि कट प्रश्न कम भी बने, ठीक है, थोड़ा सा चार पाँच नंबर कम बने, फिर भी आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना है JNU में, क्योंकि पिछले बार क्या हुआ था, बहुत पेपर हार्ड बना था, ठीक है, नया पैटर्न आया था, तो बहुत से लोग स्कोर अच्छा किए थे, लेकिन वो लोग अपने मन ही मन सोचे कि मेरा तो इतना कम है, JNU में हो नहीं पाएगा, जिसके चलते बहुत से लोग जिनका स्कोर हाई था लेकिन उन लोगों ने एक गलती करा, उन लोगों ने रजिस्ट्रेशन ही नहीं किया था। देखिए JNU में जो है बहुत कम फीस लगता है, आपको रजिस्ट्रेशन करना है भले ही ना हो, क्योंकि बहुत से क्या लिस्ट निकलती है, first list, second list, third list, fourth list, fifth तक भी निकलता है। तो अगर मान के चले आपका नसीब अच्छा हुआ, भाग्य अच्छा रहा, तो आपका मतलब एक दो प्रश्न से कम भी रह गया और डिप्रिवेशन पॉइंट को मिलाना है, ठीक है, उसमें येस करना है और साथ ही साथ रजिस्ट्रेशन करना है, भले ही आपका नंबर कम है, जिसके कारण अगर थोड़ा सा भी माइनर सा भी जो है अगर पॉसिबिलिटी रहती है वो छूटे ना। तो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल रहा होगा, ठीक है। इसलिए वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो के साथ दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और आपको आगे जो JNU से रिलेटेड एडमिशन प्रोसेस है उसमें अगर कोई प्रश्न हो, हाँ, ठीक है, JNU के बारे में कुछ प्रश्न हो कि कैसा JNU है, फीस कितना लगता है, हाँ, खाने पीने की व्यवस्था कैसी है, हॉस्टल किन को मिलता है नहीं मिलता है, इत्यादि जो प्रश्न है, अगर ऐसे मन में प्रश्न है तो मेरे को कमेंट के माध्यम से बताइए, मैं आपको बताने की पूरी जो है कोशिश करूंगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।